जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। वन रैंक वन पेंशन थ्री का जुलाई और अगस्त 2024 का एरियर पूर्व सैनिकों, फैमिली पेंशनर्स और डिसेबिलिटी पेंशनर्स के खातों में क्रेडिट होना शुरू हो चुका है। 20 सितंबर 2024 से पीसीडीए ने OROP-3 के ऊपर काम करना शुरू किया। इस पर सॉफ्टवेयर में फॉर्मूला लगाया और टकाटक कोरिजेंडम पीपीओ जनरेट होना शुरू हो गए। डिफेंस पेंशनर्स के पास में मैसेज भी आने शुरू हो गए। जिन जिन को मैसेज प्राप्त हुआ, उन्होंने जब इस पर्स में लॉगिन करके देखा कि मेरा कोरिजेंडम पीपीओ जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है, तो वहां पे वाकई में OROP-3 का कोरिजेंडम पीपीओ अवेलेबल था। उन्होंने डाउनलोड किया, उसमें पेंशन चेक की, दूसरे दिन देखा उनके खातों में एरियर भी आ गया। और अब 30 सितंबर 2024 को इसी कोरिजेंडम पीपीओ के अनुसार जो OROP-3 की पेंशन है वो डिफेंस पेंशनर्स के खातों में क्रेडिट होने जा रही है। लगभग 31 लाख स्पर्श के सर्विस फैमिली पेंशनर्स और डिसेबिलिटी पेंशनर्स है, उन सब को यहाँ सौगात मिलने जा रही है, केवल उन पेंशनर्स को छोड़ के जिनको OROP-3 लागू नहीं है, यानी जो 1 जुलाई 2024 के बाद में रिटायरमेंट आए हैं या फिर प्रीमेच्योर रिटायरीज है। प्रीमेच्योर रिटायरमेंट में भी जो तीन आर्मी रूल है उनको यहाँ पे ओआरओपी का फायदा नहीं मिल रहा है और वो लगातार प्रयासरत है। उन्होंने एएफटी में, हाईकोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में अलग-अलग जगह याचिकाएं भी लगाई है, लगाने की तैयारी में है। तो हो सकता है कि उनको भी आगे जाके फ्यूचर में ओआरओपी का लाभ मिले, लेकिन जब तक मांग उठाएंगे नहीं, सरकार को लिखेंगे नहीं, तब तक ये लाभ मिलना बहुत ही मुश्किल है। यानी प्रीमेच्योर रिटायरमेंट वालों को लाभ मिलना इतना आसान नहीं है, क्योंकि सरकार अपने ही कहे के ऊपर, मोदी जी अपने ही बयानों से मुकर चुके हैं और यहाँ पे OROP-2 के जो सर्कुलर में, लेटर में क्लियर मना कर दिया कि 1 जुलाई 14 के बाद में जो प्रीमेच्योर रिटायरीज आए हैं उनको किसी भी प्रकार का ओआरओपी का लाभ नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने कुछ बातें की जो प्रीमेच्योर रिटायरी से जुड़ी हुई। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, इससे पहले वीडियो में मैंने जो बीच-बीच में क्वालिफाइंग सर्विस के अनुसार OROP-3 का 2 महीनों का एरियर बताया, तो मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए कि इसमें से हमारा जो क्वालिफाइंग सर्विस है वो मिसिंग क्यों है, क्या हमने डिफेंस में नौकरी नहीं की है, देश की सेवा नहीं की है, हमारा भी दिखाया जाए। इसलिए इस वीडियो में मैंने आपकी सभी क्वालिफाइंग सर्विस के अनुसार 15, 15.5, 16, 16.5, 17, 17.5, 18, 19, बत्तीस, साढ़े बत्तीस, तैतीस और तैतीस साल से ज़्यादा भी सभी क्वालिफाइंग सर्विस का ग्रुप एक्स और ग्रुप वाई का सिपाही से लेके ऑनरेरी कैप्टन तक जुलाई और अगस्त का एरियर दिखाया है। यही एरियर आपके खातों में 30 सितंबर 24 से पहले पहले क्रेडिट होने जा रहा है। जिनका कोरिजेंडम पीपीओ जनरेट हो जाएगा उनका 100% एरियर क्रेडिट होगा और उनकी 30 सितंबर को OROP-3 की बढ़ी हुई पेंशन भी क्रेडिट होगी। Table number seven, OROP-3 arrear table July to August 24। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे सिपाही and equivalent ranks of air force and navy की, यानी तीनों सेनाओं के सिपाही के बराबर रैंक को OROP-3 में जुलाई से अगस्त का एरियर कितना मिलेगा। ग्रुप एक्स की भी बात करेंगे, ग्रुप वाई की भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करें तो 15 साल क्वालिफाइंग सर्विस में आपको मैं यहाँ पे टोटल जो आपका एरियर बनने जा रहा है 50% डीआर के साथ दो महीने महीनों का, वही आंकड़े बताऊंगा। बाकी आप हर महीने आपकी पेंशन बढ़ोतरी और हर महीने आपका 50% डीआर के साथ पेंशन बढ़ोतरी, दोनों यहाँ पे कॉलम आप देख सकते हो, ग्रुप एक्स और ग्रुप वाई का। तो 15 साल क्वालिफाइंग सर्विस में चार हज़ार पाँच सौ चौपन रुपये, सोलह साल में चार हज़ार पाँच सौ चौपन, सत्रह साल में चार हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये, अठारह साल में चार हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये और उन्नीस साल में सात हज़ार आठ सौ चौपन रुपये। वाई ग्रुप की बात करें, पंद्रह साल में चार हज़ार पाँच सौ चौपन, सोलह साल में चार हज़ार पाँच सौ चौपन, सत्रह साल में चार हज़ार नौ सौ अड़सठ, अठारह साल में चार हज़ार नौ सौ अड़सठ और उन्नीस साल में सात हज़ार आठ सौ चौपन। यानी जितना ग्रुप एक्स को मिलेगा एरियर, उसी क्वालिफाइंग सर्विस के मुताबिक ग्रुप वाई को भी मिलेगा। दोनों के यहाँ पे आंकड़े बराबर निकल के आ रहे हैं। अब बात करें नाइक और Naik TS and equivalent ranks की। ग्रुप एक्स में बात करें तो 15 साल से लेकर 17 साल क्वालिफाइंग सर्विस वालों को कोई एरियर नहीं मिलेगा। 18 साल वालों को दो हज़ार एक सौ बहत्तर रुपये, उन्नीस साल को चार हज़ार चार सौ पच्चीस, बीस साल को छः हज़ार दो सौ पच्चीस, इक्कीस साल को छः हज़ार दो सौ पच्चीस, बाईस साल को बारह हज़ार पिचहत्तर और तेईस साल में बारह हज़ार पिचहत्तर, चौबीस साल में बारह हज़ार पिचहत्तर। वाई ग्रुप की बात करें नाइक एंड इक्विवेलेंट की, तो पंद्रह साल में सत्रह सौ पच्चीस, सोलह साल में अठारह सौ छत्तीस, सत्रह साल में चार हज़ार एक सौ तैंतालीस, अठारह साल में पाँच हज़ार पाँच सौ बत्तीस, उन्नीस साल में तीन हज़ार पाँच सौ छियालीस, बीस साल में चार हज़ार चार सौ छियालीस, इक्कीस साल में पाँच हज़ार पाँच सौ चौदह, बाईस साल में छः हज़ार नौ सौ पचहत्तर, तेईस साल में छः हज़ार नौ सौ पचहत्तर और चौबीस साल में पाँच हज़ार छः सौ तैंतालीस रुपये। इतना एरियर आपके खातों में क्रेडिट होना चाहिए। इससे यदि कम क्रेडिट होता है तो फिर आपको अपना OROP-3 की टेबल के साथ में चेक करना चाहिए, पचास परसेंट के साथ में डीआर कैलकुलेट करना चाहिए और कोई समस्या हो तो सीपी ग्राम के जरिए कंप्लेंट डालना चाहिए। हवलदार रैंक की बात करें, पंद्रह से लेके सत्रह साल एक्स ग्रुप को कोई एरियर नहीं मिलेगा।
अठारह साल को तीन हज़ार सात सौ छब्बीस, उन्नीस साल को छः हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, बीस साल को सात हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, इक्कीस साल को छः हज़ार, बाईस साल को पाँच हज़ार पच्चीस, तेईस साल को पाँच हज़ार पच्चीस, चौबीस साल को पाँच हज़ार पच्चीस, पच्चीस साल को भी पाँच हज़ार पच्चीस और छब्बीस साल को भी पाँच हज़ार पच्चीस रुपये। हवलदार की वाई ग्रुप की बात करें तो पंद्रह साल में छः सौ अठारह, सोलह साल में एक हज़ार चार सौ पच्चीस, सत्रह साल में दो हज़ार बयासी, अठारह साल में चार हज़ार नौ सौ पचास, उन्नीस साल में चार हज़ार नौ सौ पचास, बीस साल में आठ हज़ार दो सौ अड़सठ, इक्कीस साल में आठ हज़ार दो सौ अड़सठ, बाईस साल में सात हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये और तेईस साल में सात हज़ार पाँच सौ अठारह, चौबीस साल में सात हज़ार पाँच सौ अठारह, पच्चीस साल में सात हज़ार आठ सौ चौपन और छब्बीस साल में नौ हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये। वाई ग्रुप की भी हमने यहाँ पे देख ली। अब बात करेंगे ऑनरेरी नायब सूबेदार की। तो ऑनरेरी नायब सूबेदार को आप यहाँ पे देखेंगे पंद्रह साल क्वालिफाइंग सर्विस से लेके सत्रह साल क्वालिफाइंग सर्विस में ग्रुप एक्स को कोई एरियर नहीं मिलेगा। उसके बाद अठारह साल वाले को तीन हज़ार सात सौ छब्बीस, उन्नीस साल में छः हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, बीस साल में सात हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, इक्कीस साल में छः हज़ार, बाईस साल में पाँच हज़ार पच्चीस, तेईस साल में पाँच हज़ार पच्चीस, चौबीस साल में छः हज़ार पैंतालीस, पच्चीस साल में आठ हज़ार छः सौ सड़सठ और छब्बीस साल में ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्तर। वाई ग्रुप की बात करें तो वाई ग्रुप में पंद्रह साल में छः सौ अठारह, सोलह साल में एक हज़ार चार सौ पच्चीस, सत्रह साल में दो हज़ार बयासी, अठारह साल में चार हज़ार नौ सौ पचास, उन्नीस साल में भी चार हज़ार नौ सौ पचास, बीस साल में आठ हज़ार दो सौ अड़सठ, इक्कीस साल में आठ हज़ार दो सौ अड़सठ, बाईस साल में सात हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये और तेईस साल में तीन हज़ार उनचालीस, चौबीस साल में पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ, पच्चीस साल में पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ और छब्बीस साल में आठ हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये OROP-3 का वाई ग्रुप को जुलाई और अगस्त का एरियर मिलेगा। अब बात कर लेते हैं पक्की रैंक, नायब सूबेदार रैंक और इक्विवेलेंट रैंक की। तो पंद्रह साल से लेकर बीस साल तक नायब सूबेदार एक्स ग्रुप को कोई एरियर नहीं मिलने जा रहा है। इक्कीस साल में पाँच हज़ार तीन सौ पच्चीस, बाईस साल में पाँच हज़ार तीन सौ पच्चीस, तेईस साल में भी पाँच हज़ार तीन सौ पच्चीस, चौबीस साल में आठ हज़ार आठ सौ पचास, पच्चीस साल में छः हज़ार आठ सौ पच्चीस, छब्बीस साल में नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर, सत्ताईस साल में नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर और अट्ठाईस साल में छः हज़ार पचहत्तर रुपये एरियर मिलेगा। नायब सूबेदार वाई ग्रुप की बात करें दोस्तों तो पंद्रह साल में एक हज़ार सात सौ इक्यानवे, सोलह साल में सात सौ पचास, सत्रह साल में दो हज़ार छः सौ पच्चीस, अठारह साल में दो हज़ार आठ सौ पचास, उन्नीस साल में सात सौ पचास, बीस साल में दो हज़ार सात सौ पचहत्तर, इक्कीस साल में दो हज़ार सात सौ पचहत्तर, बाईस साल में छः हज़ार, तेईस साल में भी छः हज़ार, चौबीस साल में भी छः हज़ार, पच्चीस साल में छः हज़ार दो सौ पच्चीस, छब्बीस साल में छः हज़ार दो सौ पच्चीस और सत्ताईस साल में नौ हज़ार एक सौ पचास और अट्ठाईस साल में पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये एरियर मिलेगा। बात करेंगे सूबेदार एंड इक्विवेलेंट रैंक की, तो पंद्रह साल से लेके उन्नीस साल क्वालिफाइंग सर्विस ग्रुप एक्स वाले सूबेदार को कोई एरियर नहीं मिलेगा। और बीस साल में दो हज़ार दो सौ चौहत्तर, इक्कीस साल में चार हज़ार आठ सौ पचहत्तर, बाईस साल में पाँच हज़ार चार सौ साठ, उसके बाद तेईस साल में तीन हज़ार एक सौ पचास, चौबीस साल में सात सौ पचास, पच्चीस साल में सात सौ पचास, फिर छब्बीस साल से लेके अट्ठाईस साल तक कोई एरियर नहीं मिलेगा और साढ़े उनतीस और तीस साल वालों को एक हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये ग्रुप एक्स सूबेदार को एरियर मिलेगा। वाई ग्रुप की बात कर लेते हैं तो वाई ग्रुप में आप यहाँ पे देखेंगे आंकड़े, पंद्रह साल में दो हज़ार सैंतीस, सोलह साल में तीन हज़ार दो सौ अट्ठासी, सत्रह साल में तीन हज़ार दो सौ अट्ठासी, अठारह साल से लेकर इक्कीस साल तक कोई एरियर नहीं मिलेगा। बाईस साल में दो हज़ार दो सौ पचास और तेईस साल में दो हज़ार दो सौ पचास, ये दो हज़ार दो सौ पचास साढ़े छब्बीस साल तक है। सत्ताईस साल में तीन हज़ार पचहत्तर, अट्ठाईस साल में एक हज़ार चार सौ पच्चीस, उनतीस साल में भी एक हज़ार चार सौ पच्चीस और तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस वाई ग्रुप सूबेदार को एक हज़ार पाँच सौ रुपये। आप बीच में जो सिक्स मंथ का यहाँ पे ब्रैकेट है, जैसे साढ़े सत्ताईस, साढ़े अट्ठाईस, साढ़े उनतीस, इनके भी आंकड़े आप देख सकते हैं, क्योंकि जिनका अट्ठाईस साल और छः महीना हो गया वो साढ़े अट्ठाईस साल में काउंट होंगे। तो छः छः महीने का यहाँ पे ब्रैकेट के अनुसार पेंशन का टेबल दिया गया है, तो उसके मुताबिक भी आप देख सकते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों सूबेदार मेजर और इक्विवेलेंट रैंक की, तो तेईस साल से लेकर अट्ठाईस साल तक कोई पेंशन में बढ़ोतरी नहीं हुई है, ना कोई एरियर मिलेगा। उनतीस साल में दो हज़ार नौ सौ पच्चीस, तीस साल में एक हज़ार तीन सौ पचास, इकतीस साल में पाँच हज़ार पच्चीस, बत्तीस साल में दो हज़ार पच्चीस और तैंतीस और उससे ज़्यादा में आठ हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये का एरियर सूबेदार मेजर को मिलेगा। और वाई ग्रुप की बात कर लेते हैं तो तेईस साल में दस हज़ार पचास, चौबीस साल में आठ हज़ार आठ सौ पचास, पच्चीस साल में तीन हज़ार सात सौ पचास, छब्बीस साल में तीन हज़ार सात सौ पचास, सत्ताईस साल में भी तीन हज़ार सात सौ पचास, अट्ठाईस साल में आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस उनतीस साल में नौ हज़ार पाँच सौ पच्चीस, तीस साल में आठ हज़ार चार सौ, इकतीस साल में आठ हज़ार चार सौ, बत्तीस साल में तीन हज़ार पाँच सौ पच्चीस और तैंतीस और उससे ज़्यादा सर्विस है तो तीन हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये। फाइनली बात करेंगे ऑनरी लेफ्टिनेंट और कैप्टन और उसके बराबर की जो एयरफोर्स और नेवी की रैंक है उनके बारे में। तो ऑनरी लेफ्टिनेंट की बात करें तो अट्ठाईस साल तक कोई एरियर नहीं मिलेगा और साढ़े अट्ठाईस साल वालों को आठ सौ पच्चीस रुपये मिलेगा। उनतीस और तीस साल वाले को कोई एरियर नहीं मिलेगा। इकतीस साल वाले को चार हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये, बत्तीस साल वाले को भी सेम और तैंतीस साल वाले को पंद्रह हज़ार तीन सौ रुपये एरियर मिलेगा। ऑनर कैप्टन की बात करें तो छब्बीस साल में चार हज़ार छः सौ छब्बीस रुपये, सत्ताईस साल में चार हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये, अट्ठाईस साल में भी सेम, उनतीस साल में एक हज़ार सात सौ पच्चीस, तीस साल में कोई एरियर नहीं मिलेगा, इकतीस बत्तीस वालों को भी नहीं मिलेगा और जो बत्तीस या उससे ज़्यादा क्वालिफाइंग सर्विस, तैंतीस या उससे ज़्यादा क्वालिफाइंग सर्विस है उनको सात हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये का एरियर मिलेगा। तो इस प्रकार मैंने अब इस वीडियो में आपको 15 साल से लेके 33 या उससे ज़्यादा qualifying service, group X, group Y, सिपाही से ऑनरी कैप्टन सबका एरियर बता दिया। इसके अलावा भी आपको देखना है तो आप अपनी क्वालिफाइंग सर्विस के अनुसार इस टेबल में अपना एरियर देख सकते हैं। मैं ऊपर इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ। दोस्तों, एरियर आपका पेंशन क्रेडिट होने से पहले भी खातों में क्रेडिट हो सकता है। आपके खाते में इस प्रकार अमाउंट आए तो आप ये मान लें कि आपका OROP-3 का दो महीनों का एरियर है और इसको आप अपनी OROP-3 table के अनुसार चेक कर लें कि 50% के साथ में आपका जो एरियर है वो सही आपके खातों में क्रेडिट हुआ है या फिर अमाउंट में कोई कमी है। कमी हो तो आप सीपी ग्राम के जरिए कंप्लेंट जरूर डालें और अपना पूरा हक PCDA से लें। इसके बाद आपकी जो OROP-3 की पेंशन 30 सितंबर 24 या फिर अभी तक PCDA ने SMS नहीं भेजा है, SMS में आपको जानकारी मिल जाएगी किस तारीख को OROP-3 की पेंशन क्रेडिट होगी, क्योंकि PCDA में अभी भी OROP-3 के जो डाटा फीडिंग है, डेटाबेस अपडेट हो रहा है, उसके मुताबिक फाइनली ये डिसाइड किया जाएगा कि पेंशन 30 सितंबर को ही जारी की जाएगी या फिर 1 अक्टूबर या 2 अक्टूबर या आगे डेट भी बढ़ सकती है। लेकिन सितंबर 2024 की पेंशन आपकी OROP-3 की पेंशन के साथ में ही क्रेडिट होने जा रही है, ये कंफर्म है। OROP-3 की पेंशन क्रेडिट हो, होने के साथ ही आपकी पेंशन में बढ़ोतरी हो जाएगी। उसके बाद 1 जनवरी 2026 तक, जब तक आठवां पे कमीशन लागू नहीं होगा, तो आपकी बेसिक पेंशन यही रहेगी। इसके ऊपर जो बढ़ने वाला डियरनेस रिलीफ है वो लगता रहेगा और हर छः महीने में आपकी पेंशन बढ़ती रहेगी। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। जानकारी आपको अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और आगे भी आपसे जुड़ी हुई जानकारियां पाते रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में आपसे जुड़ी हुई नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।